Hello everyone, welcome back to my channel. So guys, जैसे कि आप सबको वीडियो में दिख ही रहा होगा कि हम लोग एक बहुत ही खूबसूरत जगह पे पहुंच गए हैं, क्योंकि चारों तरफ इतने सुंदर से सजावट किया गया है, लोगों का चहल पहल और उजाला ही उजाला है। सो गाइस, हम लोग गए थे एकाम्र उत्सव 2024, जो कि राम मंदिर के पीछे ही यानी कि unit3 exhibitionground में चल रहा है और ये थर्ड फरवरी से स्टार्ट हो गया है, नाइन्थ फरवरी तक चलने वाला है। शायद आप सबको पता ही होगा कि फर्स्ट odiauniversity को इनाग्रेट किया गया है श्री नवीन पटनायक जी के द्वारा, तो उसी खुशी को सेलिब्रेट करने के लिए एकाम्र उत्सव किया जा रहा है और उसी खुशी में शामिल होने के लिए हम लोग पहुंच गए थे फर्स्ट डे यानी कि inauguration डे ऑफ एकाम्र उत्सव। तो गाइज, आप सबको तो दिख ही रहा होगा कि कितने सुंदर से इसको सजाया गया है, चारों तरफ ओडिया लिटरेचर को रिप्रेजेंट किया गया है। सो गाइज, आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे inauguration सेरेमनी ऑफ Ekamra Utsav 2024 और उसके साथ साथ क्या-क्या स्टॉल लगा हुआ है, ये सारा कुछ इस वीडियो में आप सबको मैं दिखाऊंगी। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा क्योंकि मैंने सब कुछ रिकॉर्ड किया हुआ है आप सबके लिए। सो गाइज, जैसे ही हम लोग अंदर गए तो चारों तरफ हमें ऐसे ही छोटे-छोटे चीज़ें देखने के लिए मिले जहाँ पे ओडिया लिटरेचर को रिप्रेजेंट किया गया था, तो वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा देख के। और साइड में ना ऐसे ही एक वॉल बनाया गया था जिसमें ना उड़ीसा के सारे कुजीन्स जो होते हैं, जो हमारे ऑथेंटिक फूड होते हैं, उसका नाम यहाँ पे लिखा गया था। तो वो सारा चीज़ देख के बहुत अच्छा लगा। Then, अ, इसी के ही साइड में एक बहुत बड़ा स्टेज बनाया गया है जहाँ पे आप लोग बैठ के कल्चरल इवेंट का मजा ले सकते हो। तो गाइस, कुछ ही देर में ही बस आप सबको देखने के लिए मिलेगा किस तरह से इनाग्रेट किया गया एकाम्र उत्सव को। इतना सारा फायर क्रैकर्स मैंने कभी लाइव ऐसे नहीं देखा था।
तो गाइज़ ऐसे सेलिब्रेशन कभी किसी चीज़ के लिए मैंने लाइफ में नहीं देखा था। मुझे लगा कि मैं शायद कहीं दूसरे जगह पे हूँ, उड़ीसा में नहीं हूँ, क्योंकि इतना ज़्यादा फायर क्रैकर्स और इतने सुंदर से इसको लगाया गया, काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा हमें वहाँ पे रह के लाइव देखने के लिए। और inauguration डे का एक पार्ट बन गए हम लोग और बीइंग एन ओडिया हमें बहुत प्राउड फील हो रहा था। सो गाइज हम लोग स्टेज के पास आ गए थे। एक्चुअली ये inauguration ओपनिंग सेरेमनी के लिए एक छोटा सा वीडियो दिखा रहे थे, तो वो हम सब ने देखा और आपके लिए भी मैं रिकॉर्ड करके लाई हूँ।
ଏକାମ୍ର ଉତ୍ସବ ଆଉ ଥରେ ଜୋରରେ ଆମେ ଓଡ଼ିଆ। I love you Bhubaneswar.
So guys फिर वहाँ पे थोड़ी देर के लिए हमने फ़ोटो वोटो क्लिक करवाया और उसके बाद चल पड़े यहाँ के Food Stalls को एक्सप्लोर करने के लिए। तो फिर चलिए देखते हैं कि इस बार फूड स्टॉल में क्या-क्या है और आपको कौन से कौन से जगह में मैं रिकमेंड करूँगी खाने के लिए। बट उससे पहले आपको एक सुंदर सा चीज़ दिखाती हूँ यहाँ पे। आपको तो यहाँ पे ऑलरेडी वीडियो में दिख ही रहा होगा कि कितना सुंदर, कितना बड़ा एक होर्डिंग काइंड ऑफ रखा गया है और उसके ऊपर हमारे उड़िया लेटर्स को लिखा गया है। एक्चुअली भुवनेश्वर में इस तरह का फेस्ट पहले भी हुआ है, लेकिन इस बार का जो फेस्ट है ना एकाम्र उत्सव, इसका थीम ही कुछ अलग है। इस फेस्ट में हम लोग खुद को सेलिब्रेट कर रहे हैं, ओडिया को सेलिब्रेट कर रहे हैं, ओडिया लैंग्वेज को सेलिब्रेट कर रहे हैं, तो इसका मज़ा ही कुछ अलग है। तो आप लोग डेफिनेटली यहाँ पे जाना। Then guys वहाँ पे हमने थोड़ा बहुत फ़ोटोज़ वगैरह लिया और उसके बाद हम लोग डायरेक्टली फूड स्टॉल के पास आ गए थे। यहाँ पे जैसे कि आप सबको स्क्रीन पे दिख रहा होगा कि उड़िया के जो ऑथेंटिक पीठा वगैरह होता है ये सारा कुछ मिल रहा था, जो कि उड़ीसा में हर घर में बनाया जाता है, ये सारा कुछ आपको यहाँ पे मिल जाएगा। Then guys फिर हम लोग आगे बढ़े और आगे जाते ही हमें यहाँ पे और एक स्टॉल देखने के लिए मिला जहाँ पे ये चिकन पकौड़ा वगैरह मिल रहा था, लेकिन जैसे कि हम लोग घर पे बनाते हैं उसी तरह का ये बनाया गया था, एकदम ऑथेंटिक स्टाइल में। ये लोग परोस भी रहे थे पत्ते के प्लेट में। तो ऐसे ही बहुत अच्छे अच्छे खाने यहाँ पे बना के रखा हुआ था। सबका नाम एक्चुअली मुझे नहीं पता है और यहाँ पे इतना भीड़ लगा हुआ था कि हम लोग एक एक करके नहीं पूछ सकते थे। जितना भी मुझे पता है ये आप सबको मैं बताऊंगी इस वीडियो में। दही वड़ा का स्टॉल भी हमें यहाँ पे देखने के लिए मिला और उड़ीसा का फेस्ट है, दही वड़ा ना हो ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं हो सकता।
देन पकोड़े वगैरह जैसा मैंने बताया, वड़ा, आलू चॉप, ये सारा कुछ चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाएगा एकदम अच्छी क्वालिटी के। एक्चुअली अगर आप इसके साथ फ़ोटोज़ लेना चाहते हो, यहाँ पे एक बड़ा सा स्टेज बनाया गया है, उसके ऊपर भी जाके आप लोग ले सकते हो ताकि फ़ोटो अच्छा आए। इन सारी चीज़ों का ध्यान भी इधर रखा गया है। और ये था पूरा फूड कोर्ट का एरिया, बहुत बड़ा एरिया है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा फूड स्टॉल इस बार लगा हुआ है और बीच में बैठने के लिए आपको अच्छा खासा चेयर टेबल का अरेंजमेंट भी मिल जाएगा। तो सबसे पहला स्टॉल था होटल पाल हाइट्स का। यहाँ पे बहुत अच्छे अच्छे पेस्ट्री वगैरह या फिर बेकरी आइटम्स ये सारा कुछ रखा गया था। अगर आपको मीठा खाना पसंद है तो डेफिनेटली यहाँ पे ट्राई कर सकते हो। देन ये था सूर्यांश का। इसके ही साइड में मेफेयर कन्वेंशन का भी एक स्टॉल आपको देखने के लिए मिल जाएगा। हमने थोड़ा थोड़ा मेन्यू भी रिकॉर्ड किया है ताकि आप लोगों को प्राइसिंग के बारे में पता चले। और फूड क्या क्या अवेलेबल है ये तो आपको मैं वीडियो में दिखा ही रही हूँ गाइज, तो आप लोग ध्यान से देखिए। वड़ा, आलू चॉप, चावल वड़ा, डोसा, ये सारा कुछ उड़िया कुजिन आपको यहाँ पे भर भर के मिलेगा। जैसे कि मैंने बताया कि इस एकाम्र उत्सव में हम लोग सेलिब्रेट कर रहे हैं उड़िया लैंग्वेज को, उड़िया लिटरेचर को, तो इसीलिए इस बार का जो मेन्यू है फूड मेन्यू, तो उड़िया कुजिन के ऊपर ही आधारित है। अगर आप उड़िया हो तो आपको डेफिनेटली पसंद आ जाएगा और अगर आप उड़िया नहीं हो तो आप ट्राई कर लेना, काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा आप सबके लिए। नॉनवेज में भी काफ़ी कुछ ऑप्शंस आपको यहाँ पे मिल जाएंगे एंड मेन्यू भी आप लोग यहाँ पे चेक कर सकते हो। मिलेट का बहुत सारे फूड वेराइटीज़ इस बार हमें इस मेले में देखने के लिए मिले। ये था बाली प्रॉन वगैरह भी आप लोग यहाँ पे ट्राई कर सकते हो और पत्रोपोड़ा ये सब कुछ भी यहाँ पे मिल रहा था जो कि उड़ीसा में ज़्यादातर खाया जाता है। और स्टिक वगैरह भी अवेलेबल था, चिकन स्टिक और पनीर वगैरह भी मिल रहा था वेज में। ये दी सांस का ही स्टॉल था, यहाँ पे खाना आप ट्राई कर सकते हो, अच्छा मिल जाता है होटल दी सांस। ये था बेकर्स बुटीक, यहाँ का आप लोग मेन्यू देख सकते हो, काफ़ी कुछ अच्छे अच्छे खाना पीना आपको यहाँ पे भी मिल जाएगा। चिली आइटम्स यहाँ पे ज़्यादा कुछ हमें देखने के लिए मिले। ये दही बड़ा तो हर कहीं, हर किसी स्टॉल में दही बड़ा अवेलेबल था क्योंकि ये उड़ीसा का एक सोल फूड है आप लोग बोल सकते हो। तो दही बड़ा आलू दम आपको भर भर के यहाँ पे मिल जाएगा। इन सब के अलावा आपको यहाँ पे चाइनीज़ वगैरह जैसे नूडल्स या फिर कोई चिली आइटम खाना चाहते हो, ये सारा कुछ भी ऑप्शन मिल जाएंगे। एंड बेकरी के काफ़ी कुछ अच्छे अच्छे ऑप्शंस आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। कोरापुट कॉफ़ी का भी एक स्टॉल था, कोरापुट कॉफ़ी का कॉफ़ी मुझे अच्छा लगता है तो शायद आप लोगों को भी अच्छा लगेगा। ये मिलेट का स्टॉल था जहाँ पे पेस्ट्री एंड चीज़ केक वगैरह मिल रहा था और मिलेट रागी से बनाए गए काफ़ी कुछ कुकीज़ का भी ऑप्शन अवेलेबल थे, मोमोज़ भी मिल रहे थे। एंड ये था मिलेट से बनाए गए पकोड़े। तो आपको बहुत सारा कुछ खाने का ऑप्शंस मिल जाएगा, बस आप पेट खाली करके जाना ताकि वहाँ पे जाके एकदम फुल करके आ सको। तो गाइस लोगों का भीड़ तो आप सबको यहाँ पे दिख ही रहा होगा क्योंकि हम लोग ओडिया हैं और जहाँ पे खाना रहेगा हम लोग वहाँ पे ही रहेंगे। एंड गाइस वहाँ पे हमने डोसा ट्राई किया हुआ था क्योंकि काफ़ी तेज़ भूख लगा था मुझे। अभी तक जितना भी फूड का स्टॉल मैंने आप सबको दिखाया ये 50% था गाइस, और 50% अभी देखना बाकी है। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा क्योंकि बहुत सारी चीज़ें अभी आने वाले हैं वीडियो में।
यहाँ पे एकाम्र उत्सव का एक बहुत सुंदर सेल्फी पॉइंट भी आपको मिल जाएगा, वहाँ पे आप लोग फोटो वगैरह खींच सकते हो। फिर हम लोग पहुँच गए दूसरे Food Stalls को एक्सप्लोर करने के लिए। फूड जंक्शन का भी एक स्टॉल हमें यहाँ पे देखने के लिए मिला। यहाँ पे काफ़ी भीड़ था क्योंकि यहाँ पे अच्छा खाना मिल जाता है, लेकिन इनका जो खाना होता है टेस्टी होता है। मैंने पहले भी ट्राई किया हुआ है। पीठा और मीठा, कचौरी, वड़ा, ये सारा कुछ चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाएगा। ढोकला वगैरह भी अवेलेबल था, पानी पूरी भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा, चाट वगैरह, दही भल्ले, तो बहुत सारे कुछ चीज़ें यहाँ पे अवेलेबल थे। आप लोग यहाँ पे जाके डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो और इनका प्राइस भी बहुत सही है। आप लोग यहाँ पे मेन्यू भी चेक कर सकते हो गाइस। Then यहाँ पे था लाल किला रेस्टोरेंट। यहाँ का खाना मैंने कभी ट्राई नहीं किया है, इसका मेन्यू आप सबको दिखा रही हूँ। अगर आप ट्राई करना चाहते हो तो डेफिनेटली कर सकते हो। नॉनवेज फूड ऑप्शन यहाँ पे मुझे ज़्यादा देखने के लिए मिला। अगर आप नॉनवेज खाते हो तो यहाँ पे जाके ट्राई कर सकते हो। Then guys यहाँ से आते ही हमें एम्पायर्स का एक स्टॉल देखने के लिए मिला। एम्पायर्स का खाना मुझे बहुत पसंद है। दिल्ली कैफ़े स्पेशली इसका जो होता है वहाँ पे आपको अच्छा खासा खाना मिल जाएगा। तो इधर आप लोग पाव भाजी वगैरह भी ट्राई कर सकते हो, काफ़ी ज़्यादा यम्मी लग रहा था। यहाँ का बेकरी भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। यहाँ से हमने बनाना केक लिया था और मफिन्स वगैरह भी ट्राई किया, तो बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है एम्पायर्स का दिल्ली कैफ़े का खाना, आप लोग ज़रूर ट्राई करना। नेक्स्ट स्टॉल में हमें दिखा पीपल पद्मजा का एक स्टॉल, जहाँ पे वही सेम odiacusin मिल रहे थे, चाट भी मिल रहा था और उसके साथ साथ कुलचा वगैरह भी यहाँ पे अवेलेबल था। Then guys इसी के ही बाजू में होटल लग्जरी एडवेंचर का भी एक स्टॉल लगा हुआ था। इसका मेन्यू यहाँ पे मैं दिखा रही हूँ, वीडियो को पॉज करके देख सकते हो। सिलेस्ट्री का भी एक स्टॉल लगा हुआ था जहाँ पे आपको वेराइटीज़ ऑफ आइसक्रीम के फ्लेवर्स खाने के लिए मिल जाएंगे। मेरा तो फेवरेट ब्लैक करंट है, आपका फेवरेट फ्लेवर आइसक्रीम में क्या है मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। मैंगो होटल का भी यहाँ पे एक स्टॉल लगा हुआ था, यहाँ पे भी काफ़ी कुछ अच्छे अच्छे खाने मुझे दिख रहे थे। वैसे यहाँ पे हमने कुछ ट्राई नहीं किया, sandwiches, French fries, fish finger, ये सारा कुछ यहाँ पे अवेलेबल था। Then ये था इनका मेन्यू और उसी के साइड में हमें होटल स्वस्ति ग्रैंड का भी स्टॉल देखने के लिए मिला। एक्चुअली स्वस्ति का खाना भी बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। इनका जो मिलेट वाला मोमो होता है ना वो मुझे बहुत अच्छा लगता है, लेकिन इस बार इनके पास नहीं था तो मुझे बहुत अफसोस हुआ। एंड उसके अलावा भी काफ़ी कुछ चीज़ें हैं, आप लोग ट्राई करना ज़रूर। तो ओवरऑल जितना मुझे देखने के लिए मिला odiacusin के ऊपर ज़्यादा ध्यान रखा गया है और both veg and non veg में आपको फूड अवेलेबल हो जाएंगे। Then guys Ekamra Utsav का Food Stalls एक्सप्लोर करने के बाद हम लोग नेक्स्ट सेक्शन में गए एंड एकाम्र हाट जहाँ पे लिखा हुआ है ना, एकाम्र हाट का मेन एंट्री गेट जहाँ पे है वहाँ से हमने एंट्री लिया। और यहाँ जाने के बाद हमें देखने के लिए मिला कि फूड स्टॉल अभी तक ख़त्म नहीं हुआ है। ये जो सारे स्टॉल्स आप सबको यहाँ पे दिख रहा होगा ये सारे फूड ट्रक्स हैं। आप सबको पता होगा कि राम मंदिर के पास एक खाओ गली है और वहाँ पे बहुत सारे फूड ट्रक्स लगे रहते हैं। वही सारे फूड ट्रक्स को इधर एकाम्र उत्सव में आप सबको इस बार देखने के लिए मिलेगा। बहुत सारे स्टॉल्स लगे हुए हैं और शायद आप सबको पता होगा कि कौन सा अच्छा है कौन सा नहीं है अगर आप भुवनेश्वर से हो तो। तो यहाँ पे तो बहुत अच्छा दिख रहा था, ऐसे देखने में ही चिकन वगैरह मिल रहा था, सावरमा वगैरह। अगर आप सबको चाहिए तो यहाँ पे भी आप लोग बहुत कुछ ऑप्शंस के फूड आराम से ट्राई कर सकते हो। नॉनवेज के साथ साथ वेज का भी बहुत कुछ स्टॉल्स मुझे देखने के लिए मिला। यहाँ पे प्रॉपर वेज का फूड ट्रक आपको यहाँ पे मिल जाएगा। अर्बन फ्लेवर्स जैसे कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, ये काफ़ी फेमस है, मुझे पता है, तो आप लोग वहाँ पे भी जाके ट्राई कर सकते हो। और ये सारे कुछ स्टिक वगैरह, तंदूरी आइटम, बहुत सारा कुछ ऑप्शन अवेलेबल है। तो गाइज आप लोग जल्दी से जाइए, ये थर्ड फरवरी से स्टार्ट हो गया है एंड ये नाइन्थ फरवरी तक चलने वाला है एकाम्र उत्सव। तो जल्दी से जाके एक्सप्लोर करो अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ, जल्दी जल्दी शेयर करो एंड वीडियो को प्लीज़ बहुत सारा प्यार देना, जैसे कि आप लोग मेरे प्रीवियस वीडियो को देते आ रहे हो। लाइक करना भर भर के एंड येस अगर आप सब्सक्राइब नहीं किए हो अभी तक चैनल को तो please subscribe to my channel. And जैसे कि आप सबने देखा कि यहाँ पे चाट, पानी पूरी, रोल, चाउमीन या फिर चाप एंड मॉकटेल का भी काउंटर इधर अवेलेबल है। बहुत सारा कुछ फूड आइटम जैसे कि मैंने बताया वीडियो के स्टार्टिंग से ही। एंड यहाँ पे तो काफ़ी कुछ चीज़ें रखे हुए थे। मुझे नॉनवेज के बारे में ज़्यादा कुछ पता नहीं गाइज, मैं प्योर वेजिटेरियन हूँ, तो आप लोगों को इस वीडियो के थ्रू ही पता लग रहा होगा कि क्या कुछ अवेलेबल है यहाँ पे खाने के लिए। तो एकाम्र उत्सव में इस बार आपको बहुत सारे खाने का ऑप्शन तो मिल ही जाएगा, उसके साथ साथ आपको एंटरटेनमेंट के लिए भी काफ़ी कुछ चीज़ें देखने के लिए मिलेंगे, जैसे कि म्यूजिक कंसर्ट वगैरह चल रहा था जो कि आपको थोड़ी देर में ही वीडियो में देखने के लिए मिलेगा। इसीलिए मैं बार बार बोल रही हूँ कि वीडियो को एंड तक देखिए, क्योंकि हमने पूरा रिकॉर्ड किया है सब कुछ जो भी एकाम्र उत्सव में इस बार हमने देखा। एंड यहाँ पे कुछ कुछ सेल्फी पॉइंट्स भी था जहाँ पे आप लोग फोटोज़ वगैरह भी खींच सकते हो। डेकोरेशन तो बहुत ही ज़्यादा सुंदर बना है इस बार। तो गाइज ऐसे ही घूमते घूमते हम लोग आगे बढ़ चले, क्योंकि अभी जो मेन अट्रैक्शन है वो बाकी है देखने के लिए। एकाम्र उत्सव में ना बहुत सारे छोटे छोटे स्टॉल्स भी लगे हुए हैं जहाँ पे आपको सुंदर सुंदर चीजें देखने के लिए मिलेंगे। तो फिर चलिए एंड एक्सप्लोर करते हैं एकाम्र उत्सव के स्टॉल्स। तो जैसे ही हम लोग अंदर गए, अंदर का डेकोरेशन देख के हम लोग एकदम से दंग रह गए, क्योंकि इतने सुंदर से डेकोरेट किया गया है। आप सबको इस वीडियो के स्क्रीन में ही दिख ही रहा होगा। एंड uh, यहाँ पे एक छोटा सा स्टेज भी बनाया गया है जहाँ पे कुछ म्यूजिकल प्रोग्राम चल रहा था।
ହାତକୁ ମୁଁ ଯେବେ ଦିନକୁ ଧରି ଲାଗୁଛି।
तो गाइज़ अभी जो गाना गा रहा है ना स्टेज के ऊपर, ये मेरा छोटा भाई है, स्वप्नजीत है इसका नाम। ये बहुत अच्छा गाना गाता है और इसको ऐसे स्टेज पे देख के मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा भी लगा। Then guys यहाँ पे ना हमारे बहुत सारे उड़ीसा के आर्टिस्ट बैठे हुए थे और तुरंत वो वहाँ पे अपना कलाकारी कर रहे थे, जहाँ से आप लोग खरीद सकते हो, चीज़ें देख सकते हो जाके। और बहुत सुंदर उनका बैकग्राउंड काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा मुझे। यहाँ पे आप सब देख सकते हो कि हमारे उड़िया के लेटर लिखा जा रहा है, इसको भी आप लोग खरीद सकते हो। एक्चुअली इसका प्राइस वन ट्वेंटी रुपीज़ ये लोग बोल रहे थे, क्योंकि हाथ से बनाते हैं, वहाँ पे ही तुरंत बना के आप सबको देंगे। एंड इसके अलावा आपको बहुत सुंदर सुंदर जगन्नाथ जी, बलभद्र जी, सुभद्रा जी के पेंटिंग्स भी मिल जाएंगे। ये जो थीम था ना, ये मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया, क्योंकि हमारे आर्टिस्ट जो भी सारे हैं उनको अपना कलाकारी दिखाने का मौका मिल रहा है। कितना मेहनत लगता है उनको ये सारे छोटे छोटे चीज़ बनाने के लिए, वो आपको सामने ही देखने के लिए मिलेगा। तो ये मुझे बहुत अच्छा लगा। इन सब के अलावा आपको सुंदर सुंदर घर सजाने की चीज़ें भी मिल जाएंगे और ये भी हैंड पेंटेड है, आप सबको इस वीडियो में दिख रहा होगा। ये छोटे छोटे चीज़ें आप लोग यहाँ से खरीद के ला सकते हो। मुझे तो काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। मिट्टी का मटका वगैरह भी तुरंत वहाँ पे ही बना के आप लोग ले सकते हो। और यहाँ पे बन रहा था तो मैंने बस थोड़ा सा हाथ लगाया, मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। मैंने कभी ये ट्राई नहीं किया था। इसे सुंदर से कैसे हाथ से बनाया जा सकता है आप सबको इस वीडियो के थ्रू मैं दिखा रही हूँ गाइज़। तो आप लोग भी यहाँ पे आके ज़रूर ट्राई करना ये चीज़। बाकी जैसे कि मैंने बताया कि ये जो डेकोरेशन हुआ है ना बैकग्राउंड का, बहुत अच्छा लग रहा है। उड़ीसा की कलाकारी को वहाँ पे रिप्रेजेंट किया गया है। एंड गाइस स्टेज के सामने बैठ के आप लोग अच्छे से आराम से एंजॉय कर सकते हो म्यूज़िक कॉन्सर्ट, क्योंकि सामने सिटिंग अरेंजमेंट काफ़ी अच्छा बनाया गया है, लोग एंजॉय कर रहे थे। Then हम लोग स्टॉल घूमने के लिए गए तो फर्स्ट स्टॉल जो हमने देखा वहाँ पे कुछ वेजिटेबल चॉपर वगैरह मिल रहा था। उसके बाद ये वाला स्टॉल देखा जहाँ पे बहुत सुंदर सुंदर ऐसे होम डेकोर भी मिल रहे थे। डाइनिंग के ऊपर रखने के लिए काफ़ी कुछ सुंदर सुंदर चीज़ें मिल रहे थे, क्लॉक्स वगैरह मिल रहे थे। तो ये स्टॉल मुझे थोड़ा हटके लगा, कुछ नई नई चीज़ें हमें यहाँ पे देखने के लिए मिला। ये सारे कुछ जो आर्ट हैं ये सारे रेजिन से बनाए गए हैं। बहुत अच्छा लगा मुझे ये वाला स्टॉल घूम के। अगर आप लोग जाते हो तो ये स्टॉल ज़रूर चेकआउट कर सकते हो। छोटे छोटे की रिंग वगैरह भी मिल रहा था, अगर किसी को गिफ्ट करना चाहते हो तो यहाँ पे काफ़ी कुछ ऑप्शंस आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। जगन्नाथ जी का भी बहुत एक सुंदर सा फेस बनाया गया था। एंड ये जो मेरे हाथ में पकड़ा हुआ है मैंने, इसमें आप लोग तिलक वगैरह भी रख सकते हो या फिर डाइनिंग के ऊपर कुछ माउथ फ्रेशनर वगैरह भी रख के सर्व कर सकते हो। Then guys next जो स्टॉल था यहाँ पे भी हमें कुछ वॉल हैंगिंग्स वगैरह ही देखने के लिए मिला। ज़्यादातर होम डेकोर ही देखने के लिए मिला हमें इस बार, लेकिन ऐसे बहुत सुंदर सुंदर और भी स्टॉल्स थे जो आपको इस वीडियो में आगे जाके देखने के लिए मिलेगा। ये कुर्ता एंड रेडीमेड ब्लाउज वगैरह यहाँ पे मिल रहा था। ज्वेलरी का काफ़ी कुछ स्टॉल्स हमें देखने के लिए मिला। एंड ये सारे बैग्स जो कि बहुत ही ट्रेडिशनल लग रहे थे एंड इयररिंग्स, इसको आप लोग पार्टी वगैरह लाइक पूल पार्टी हो या फिर हल्दी मेहंदी का पार्टी हो, ये सारे कुछ चीज़ों में आप लोग पहन सकते हो। ट्रेडिशनल बैग्स वगैरह आपको यहाँ पे मिल जाएगा। एंड यहाँ पे ना कुछ कुर्ता वगैरह मिल रहा था, लेकिन इनका प्राइस काफ़ी ज़्यादा हाई बोल रहे थे, तो यहाँ से मैंने कुछ ख़रीदा नहीं। एंड कलेक्शन भी मुझे ज़्यादा कुछ अच्छा नहीं लगा। Then फिर हम लोग आगे बढ़े क्योंकि ऐसे बहुत सारे स्टॉल्स थे जो हमको एक्सप्लोर करना था। इसके बाजू में एक स्टॉल था जहाँ पे आपको इस तरह के होम डेकोर वगैरह भी मिल जाएंगे। छोटे छोटे प्लेट्स में बहुत अच्छे से पेंटिंग किया गया है, इयररिंग्स, ज्वेलरी यहाँ पे एंटिक वाला काफ़ी अच्छा अच्छा मिल रहा था। ये सारा कुछ हैंडमेड है जो भी आप सबको इस वीडियो में मैं दिखा रही हूँ। यही खूबसूरती है हमारे उड़ीसा की और यही पहचान है हमारी कारीगरी की। तो गाइज़ बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा मुझे इस बार एकाम्र उत्सव घूम के।
नेक्स्ट हम लोग एक स्टॉल पे गए थे जहाँ पे साड़ी वगैरह मिल रहा था टसर सिल्क, और इसमें जो थ्रेड वर्क किया गया है ये भी सारा कुछ हैंडमेड है। तो इसका प्राइस भी थ्री थाउजेंड अराउंड ऐसा कुछ बोल रहे थे, टू थाउजेंड समथिंग ऐसा कुछ। Then यहाँ पे एक ज्वेलरी स्टॉल भी हमें देखने के लिए मिला जहाँ पे अमेरिकन डायमंड का काफ़ी कुछ ज्वेलरी मिल रहा था, कुंदन का बहुत सारे सुंदर सुंदर ज्वेलरी मिल रहा था। अगर आपको ज्वेलरी पहनना पसंद हो तो आप डेफिनेटली जाके चेकआउट कर सकते हो। इयररिंग्स थे छोटे छोटे, फिंगर रिंग्स थे, नेक पीसेस, ये बहुत सुंदर सुंदर चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। Then और एक स्टॉल हमें देखने के लिए मिला जहाँ पे हैंडमेड साबुन वगैरह मिल रहा था, बॉडी ऑयल हो या लोशन हो या फिर फेस वॉश हो, ऐसा बहुत सारी चीज़ें जो कि नेचुरल प्रोडक्ट से बनाए गए थे, वो भी एक स्टॉल था, आप लोग जाके ज़रूर चेकआउट करना। Then ऐसे ही ब्रेसलेट्स वगैरह या फिर बड़े बड़े झुमके, ऐसे ज्वेलरी का ही आपको दो तीन स्टॉल वहाँ पे देखने के लिए मिल ही जाएगा। तो आप लोगों का मन जहाँ से करे आप लोग खरीद सकते हो, बट थोड़ा बहुत बार्गेन करना तो बनता ही है। मुझे ऐसे ही छोटे छोटे डेंटी नेक पीसेस काफ़ी ज़्यादा पसंद है, तो आप लोग ये भी जाके चेकआउट कर सकते हो, लेकिन इसका प्राइस थ्री फिफ्टी ऐसा कुछ बोल रहे थे। Then chocolate का स्टॉल भी इधर एक हमें देखने के लिए मिला जहाँ पे आपको मिलेट या फिर रागी से बनाए गए चॉकलेट्स मिल जाएंगे जो कि शुगर फ्री भी होता है। तो अगर आप हेल्थ कॉन्शियस हो या फिर आप डायबिटिक हो तो यहाँ से आप लोग चॉकलेट खरीद के ले सकते हो। एंड गाइज यहाँ पे एक बैग का शॉप भी हमें देखने के लिए मिला, बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट बैग्स मिल रहे थे। बेडशीट का एक स्टॉल भी लगा हुआ है, बेडशीट, पिलो कवर, ये सारा कुछ चीज़ें आपको यहीं पे ही मिल जाएगा। तो बेडशीट वगैरह अगर आप खरीदना चाहते हो तो इधर आके आप लोग वो भी चेकआउट कर सकते हो। यहाँ पे एक कुर्ता का स्टॉल भी लगा हुआ था, लेकिन यहाँ पे कुछ कलेक्शंस मुझे इतना अच्छा नहीं लगा। Then यहाँ पे बहुत सुंदर सुंदर डिफरेंट डिफरेंट वेराइटीज़ के स्कार्फ मिल रहे थे। अगर आपको स्कार्फ पहनना पसंद है या फिर आप पहनते हो तो यहाँ से ज़रूर जाके खरीद सकते हो। Then ये एक स्टॉल था जहाँ पे ना गोबर से बनाए गए लाइक इको फ्रेंडली चीज़ें मिल रहे थे, मिट्टी एंड गोबर से बनाए गए सुंदर सुंदर वास्तु रिलेटेड चीज़ें भी आपको यहाँ पे मिल जाएंगे जो कि आपके घर पे एक पॉजिटिव एनर्जी लेके आएगा। Then ये स्टॉल के बाजू में ही और एक स्टॉल था जहाँ पे ना आपको ये सुंदर प्यारी सी लड़की दिखेगी, जहाँ पे आपको रेडीमेड ब्लाउज वगैरह मिल जाएगा, सुंदर सुंदर स्कर्ट एंड टॉप भी मिल रहा था लड़कियों के लिए। तो आप लोग ये वाला स्टॉल ज़रूर चेकआउट करना, ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा था। एंड इसके साथ साथ आपको यहाँ पे एंटिक ज्वेलरी वगैरह भी देखने के लिए मिल जाएंगे। Then guys इसी स्टॉल के साइड में ही और एक स्टॉल हमें देखने के लिए मिला जहाँ पे हैंडमेड इयररिंग्स वगैरह मिल रहा था। इसका प्राइस थोड़ा ज़्यादा था, लेकिन ये हैंडमेड है इसीलिए ज़्यादा है। इनके पास ना बहुत सुंदर सुंदर ट्रेडिशनल ज्वेलरी मिल रहा था, लाइक नेक पीसेस वगैरह, बहुत कलेक्शंस थे इनके पास नेक पीसेस के। अगर आप साड़ी के साथ पहनना चाहते हो तो ये एक अच्छा स्टॉल आप सबके लिए है इस बार एकाम्र उत्सव में। तो आप सबको थोड़ा थोड़ा इस वीडियो के थ्रू मैं दिखा रही हूँ। एंड गाइज थोड़ा बहुत बार्गेन आप कर लेना। और यहाँ पे बैंगल्स वगैरह भी अच्छा खासा मिल रहा था और टेबल के ऊपर रखने के लिए, घर के सजावट के लिए भी सुंदर सुंदर चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाएंगे वुडन के। Then guys अगर आप प्लांट लवर हो, आप सबके लिए भी एक बहुत सुंदर सा स्टॉल यहाँ पे मिल जाएगा। एक छोटा सा प्लांट का स्टॉल था जहाँ पे सुंदर सुंदर बोनसाई प्लांट्स मिल रहे थे। अगर आप घर सजाना चाहते हो, इंडोर प्लांट डेकोर करना चाहते हो तो यहाँ पे एक अच्छा ऑप्शन आप सबके लिए है। यहाँ पे हमने रिकॉर्ड किया है सारा कुछ प्लांट्स जो इनके पास अवेलेबल था।
और इन सब के अलावा ना आपको ये डेकोरेशंस के लिए पूरा पॉट सजा के देंगे, आप कस्टमाइज़ करा सकते हो, उसके हिसाब से ही आप लोगों को प्राइस ये बता देंगे। इनका प्राइस वेरी करता है प्लांट टू प्लांट, तो आप लोग वहाँ पे ही जाके इनके साथ बातचीत कर सकते हो। देन एक बहुत क्यूट सा स्टॉल हमने देखा बाय अन्वेषा, वो एक स्टूडेंट है एक्चुअली। इन्होंने एक स्टिकर का स्टॉल डाला हुआ है बच्चों के लिए, पंद्रह रुपये से स्टार्ट हो रहा है और बहुत क्यूट क्यूट स्टिकर्स मिल रहे हैं। अगर आप बच्चों के साथ जाते हो तो प्लीज़ ये स्टॉल ज़रूर विजिट करना, अपने बच्चों के मनपसंद स्टिकर खरीद के लेके आना। पंद्रह रुपये से हंड्रेड रुपीज़ तक इनके पास स्टिकर अवेलेबल हैं। ये स्टूडेंट्स हैं सारे। एक्चुअली आजकल का यूथ का ये जो इनोवेशन है, इनका जो जज्बा है, ये मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। एंड uh, ऐसा नहीं कि सिर्फ बच्चों के लिए ही स्टिकर है, अगर आप कॉलेज स्टूडेंट्स हो तो आपके लिए भी काफ़ी कुछ अच्छे अच्छे स्टिकर्स यहाँ पे मिल जाएंगे किसी को गिफ्ट करने के लिए, वो भी ओनली हंड्रेड रुपीज़ में। तो जाइएगा ज़रूर, इस स्टॉल को विजिट ज़रूर कीजिएगा। आप लोग इनको इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो, तो वहाँ से आपको पता लग जाएगा कि क्या कुछ नया वेराइटी का स्टिकर अवेलेबल हो रहा है। तो ये स्टॉल घूमने के बाद इसके बाजू वाले स्टॉल पे हम लोग गए, जहाँ पे हमें बहुत सुंदर सुंदर होम डेकोर देखने के लिए मिला। एक्चुअली होम डेकोर ही काफ़ी कुछ आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा। ये सुंदर सा डायरी जो मैंने अपने हाथों से पकड़ा हुआ है, ये हैंडमेड है। इसके ऊपर संबलपुरी प्रिंट का कपड़ा लगाया गया है। बहुत अच्छा लगा ये देख के। ये पूरे मेले में ना, पूरे मेले में उड़ीसा की कलाकारी को रिप्रेजेंट किया गया है। जो भी सारे हमारे हैंडमेड चीज़ें उड़ीसा में ही बनाए जाते हैं हमारे कारीगरों के थ्रू, ये सारी चीज़ आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएंगे। देन फ्लावर वासेस का बहुत सुंदर सुंदर कलेक्शंस था। अगर आप घर सजाना चाहते हो तो यहाँ पे एकाम्र मेला में आपको बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें देखने के लिए मिल जाएंगे। तो ज़रूर विजिट कीजिए एंड जल्दी से विजिट कीजिए, क्योंकि रहा नहीं जाएगा अगर ये वीडियो आप लोग पूरा देखोगे तो। ये छोटे छोटे गुड्डा गुड्डियाँ टेबल के ऊपर रखने के लिए छोटे छोटे गेम बोर्ड्स, ये सारा कुछ चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। एंड इसका प्राइस वेरी करता है वन फिफ्टी से लेके हायर प्राइस रेंज तक आपको यहाँ पे चीज़ें मिल जाएंगे। तो आप अपने हिसाब से यहाँ से खरीद के ले सकते हो। गिफ्ट आइटम्स यहाँ पे आपको भर भर के मिल जाएगा। और उसके साथ साथ इयररिंग्स यहाँ पे मिल रहे थे। यहाँ पे आप सब देख सकते हो वुडन वाले इयररिंग्स हैंडमेड है वो सारे कुछ चीज़। अगर आपको चाहिए तो वो भी आप लोग खरीद के ला सकते हो। लेकिन सबसे अच्छा मुझे ये गुड्डा गुड्डियाँ लगा, छोटे छोटे हैं क्यूट वाला, और ऐसे ही हैंड पेंटेड वाला ग्लास हो या मग्स हो, ये सारा कुछ चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। मदर टेरेसा के भी छोटे छोटे ऐसे डॉल्स बनाए गए थे, तो सारे कार्टून कैरेक्टर भी आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। एंड गाइज, वीडियो बनाते बनाते एक चीज़ मैं यहाँ पे मेंशन करना चाहूँगी ज़रूर। मेरा चैनल जो है वो हिंदी में है, मैं हिंदी में ही वीडियो बनाती हूँ, क्योंकि मुझे लगता है कि उड़ीसा के जो भी सारे कल्चर हो, उड़ीसा में क्या हो रहा है क्या नहीं, ये सारा कुछ नॉन ओडिया पीपल भी समझ सके, उनको भी पता चले कि उड़ीसा कितना रिच है। इसीलिए मैं स्टार्टिंग से ही वीडियो हिंदी में बनाती हूँ। लोग बहुत कमेंट करते हैं कि अगर आप ओडिया हो तो हिंदी में क्यों बनाते हो ऐसा वैसा, लेकिन ओडिया लैंग्वेज के लिए मेरा प्यार कभी ख़त्म नहीं हुआ था या फिर ना ही कभी ख़त्म होगा। मुझे पता है कि हमारा लैंग्वेज कितना रिच है, हमारा स्टेट कितना रिच है, तो इसीलिए कुछ अच्छा अच्छा कमेंट लिखो और वीडियो को बहुत सारा प्यार दो।
देन गाइज यहाँ पे आप सबको दिख रहा होगा कि मिलेट से बनाए गए केक वगैरह, कुकीज़ वगैरह यहाँ से आप लोग खरीद के ले सकते हो। एंड, uh, इसके अलावा आपको यहाँ पे दहीवड़ा एक्सप्रेस का भी एक स्टॉल देखने के लिए मिलेगा। गाइज और एक चीज़ मैं बता दूँ, ये जो स्टॉल्स लगे हुए हैं ना, रात को एक बजे तक खुला रहेगा। ये नाइट Flea Market है, तो आप लोग एंजॉय कर सकते हो तब तक जाके। तो Ekamra Utsav 2024 कुछ इस तरह से था। हम लोग आते वक्त थोड़ा बहुत कुछ म्यूज़िक कंसर्ट को एंजॉय किया और वहाँ से चले आए थे। तो जाते जाते वीडियो को बहुत सारा प्यार देना, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करना, सब्सक्राइब करना मत भूलना मेरे चैनल को। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। वंदे उत्कल जननी।